प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नामीबिया से आए 8 चीतों को मध्य प्रदेश के कूनो पालपुर अभ्यारण्य में बनी क्वारंटीन बाड़ों में छोड़ दिया। इन चीतों को ग्वालियर एयरपोर्ट तक विशेष विमान से लाया गया था। यहां से उन्हें चिनूक हेलीकॉप्टर से मध्य प्रदेश के Kuno National Park ले जाया गया, जहां प्रधानमंत्री मोदी ने Kuno National Park के स्पेशल बाड़े में चीतों को छोड़ा और उन्हें कैमरे के जरिए निहारा। इसके साथ ही पीएम मोदी ने नामीबिया का आभार जताया। इन चीतों को 30 दिनों तक विशेष बाड़े में रखा जाएगा और इस दौरान उनकी सेहत पर नजर रखी जाएगी। हिंदुस्तान के लिए आज का दिन ऐतिहासिक है, क्योंकि 70 सालों के बाद रफ्तार के सरताज चीता की देश में एंट्री हुई है। पीएम मोदी ने अपने जन्मदिन पर Kuno National Park में चीतों को छोड़कर देश को एक बड़ा स्पेशल गिफ्ट दिया है।
मानवता के सामने ऐसे अवसर बहुत कम आते हैं जब समय का चक्र हमें अतीत को सुधार कर नए भविष्य के निर्माण का मौका देता है। आज सौभाग्य से हमारे सामने एक ऐसा ही क्षण है। दशकों पहले जैव विविधता की सदियों पुरानी जो कड़ी टूट गई थी, विलुप्त हो गई थी, आज हमें उसे फिर से जोड़ने का मौका मिला है। आज भारत की धरती पर चीता लौट आए हैं। इन चीतों के साथ ही भारत की प्रकृति प्रेमी चेतना भी पूरी शक्ति से जागृत हो उठी है। मैं इस ऐतिहासिक अवसर पर सभी देशवासियों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। विशेष रूप से मैं हमारे मित्र देश नामीबिया और वहां की सरकार का भी धन्यवाद करता हूं, जिनके सहयोग से दशकों बाद चीते भारत की धरती पर वापस लौटे हैं। मुझे विश्वास है ये चीते न केवल प्रकृति के प्रति हमारी जिम्मेदारियों का बोध कराएंगे, बल्कि हमारे मानवीय मूल्यों और परंपराओं से भी अवगत कराएंगे। साथियों, जब हम अपनी जड़ों से दूर होते हैं तो बहुत कुछ खो बैठते हैं।
इसलिए ही आजादी के इस अमृत काल में हमने अपनी विरासत पर गर्व और गुलामी की मानसिकता से मुक्ति जैसे पंच प्राणों के महत्व को दोहराया है। पिछली सदियों में हमने वो समय भी देखा है जब प्रकृति के दोहन को शक्ति प्रदर्शन और आधुनिकता का प्रतीक मान लिया गया था।